हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है, हम Analytical Geometry टॉपिक पकड़ा था Mathematics का, उसके हम तीन लेक्चर प्रोवाइड कर चुके हैं। आज आपका लास्ट लास्ट पार्ट रहेगा, लास्ट लेक्चर रहेगा Analytical Geometry का। इसके बाद हम लाएँगे जो प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन है Analytical Geometry पे, तो वो लेके आएँगे। तो मैंने देखा कि Analytical Geometry के मैक्सिमम क्वेश्चन डिस्टेंस फॉर्मूला से ही आते हैं, तो मैं वो कहूँगा कि आप उस पर प्रॉपर होल्ड बना लें, ताकि आपका ये जो दो या तीन नंबर जितने का भी आएगा कहीं नहीं जाएँ इसके मार्क्स। ठीक है, तो चलो बात करते हैं Analytical Geometry की जो आज टॉपिक है उसका लेक्चर नंबर फोर्थ। उससे पहले जो आपको पिछली वीडियो में मैंने होमवर्क दिया था उसका आंसर मैं आपको प्रोवाइड कर दूं। पहला है find the distance. Distance formula आपको याद होगा, x two minus x one. बहुतों ने सही आंसर दिए थे, बहुत बहुतों ने क्या सभी ने सही आंसर दिए थे मैं कहूँगा। फॉर्मूला होता है x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ठीक है, ये आंसर आपका होता है, फॉर्मूला होता है सॉरी। तो आप इधर देख सकते हो एक्स वन है ज़ीरो, वाई वन भी ज़ीरो है और एक्स टू है थर्टी सिक्स, वाई टू है फिफ्टीन। इधर जब आपने फॉर्मूले में पुट किया आपका आंसर आ जाता है थर्टी नाइन। तो thirty nine is your right answer. Second जो क्वेश्चन था, find the mid points of A, और ए की डायमेंशन दी और बी की दी है। ठीक है, तो मिड पॉइंट्स निकालने से मिड पॉइंट्स का फॉर्मूला था x one plus x two upon two और y one plus y two upon two. तो देखते हैं x one plus x two कैसे निकलेगा, nine plus one ten, ten को टू से डिवाइड किया, फाइव इज योर एक्स, और वाई कितना आएगा वन माइनस सेवन, तो माइनस सिक्स हो जाता है, माइनस सिक्स को टू से डिवाइड किया तो माइनस थ्री, तो five and minus three is your right answer. ठीक है, तो अब बात करते हैं आगे टॉपिक की। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आप सभी से एक सॉरी मांगना चाहता हूं कि ये जो आप स्क्रीन पर देख देख रहे हो, ये आपको हमारे very and very and very first lecture of Analytical Geometry में ये चीज़ प्रोवाइड कर देनी चाहिए थी, लेकिन हर एक लेक्चर जब मैं वीडियो बना देता था उसके बाद याद आता था ये टॉपिक क्यों नहीं डाला, ये चीज़ क्यों नहीं डाली। वैसे तो आप ये सब जानते होंगे इसके बारे में, एक्स एक्सिस को एब्सिसा कहते हैं और वाई एक्सिस को ऑर्डिनेट कहते हैं, तो ये फिलअप में आ सकता है। सॉरी फॉर दैट कि मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में प्रोवाइड नहीं कर सका। ऐसे मैं जानता था कि आप सभी में से 90% स्टूडेंट जान इसके बारे में जानते हो, लेकिन ये मेरा फ़र्ज़ है कि आप तक हर एक चीज़ पहुंचाई जाए, चाहे आपको पता है कि नहीं पता है, क्योंकि all students are not equal. कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हो गए जिनको जिन्हें इसके बारे में नहीं पता होगा, तो सॉरी फॉर दैट। तो इसे नोट डाउन कर लें, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये।
अब बात करते हैं आज के टॉपिक की। टॉपिक में आप देख सकते हो angle of triangle, sorry area of triangle, area of triangle हमने पढ़ा है area of triangle होता है half into base into height. फिर एक पढ़ा था हमने नाइन्थ में हीरोन्स फॉर्मूला, वो भी area of triangle था। लेकिन अब जब कार्टेशियन प्लेन आपको दिया होगा तो तब area of triangle कैसे निकालना है, उसमें आपको ब्रेथ, बेस नहीं दिया होगा, उसमें आपको हाइट नहीं दी होगी। ट्रायंगल आपका कुछ इस तरह का होता है, थ्री कॉर्नर्स होते हैं उसके, तो तीनों कॉर्नर्स के आपको जब कोऑर्डिनेट्स प्रोवाइडेड हो तो उसमें आपका एरिया का फॉर्मूला रहता है। पहले मैं इधर कोऑर्डिनेट्स के नाम देता हूँ, एक्स वन और वाई वन इसको नाम दे देता हूँ, इसको एक्स टू और वाई टू दे देता हूँ, इसे एक्स थ्री और वाई थ्री दे देता हूँ। तो ये कोऑर्डिनेट्स के नाम दे दिए, ये एक दो और तीन, इन तीन कोऑर्डिनेट्स के नाम है। तो इनकी हेल्प से जो एरिया का फॉर्मूला बना, ठीक है, क्या बना, half into X one X two X three. आप देख रहे हो तीनों ब्रैकेट के बाहर है X one X two X three. अब ब्रैकेट के अंदर क्या आना है, ब्रैकेट के अंदर आने हैं वाई, लेकिन कौन से वाई, कोई तीन में से दो वाई आने हैं, वाई वन वाई टू या वाई थ्री, इसमें से कौन से तीन दो वाई आएँगे। तो मैं बता दूँ, आप इधर देख रहे हो एक्स कौन सा है इधर वन, तो वन वाले को निग्लेक्ट कर दो, टू और थ्री को पकड़ लो, टू में से थ्री माइनस कर दिया। वैसे ही एक्स टू है, टू वाले को निग्लेक्ट कर दो, वन और थ्री को पकड़ लो। एक्स थ्री आ गया इधर, थ्री वाले को निग्लेक्ट कर दो वाई, टू और फर्स्ट को पकड़ लो, फर्स्ट में से टू माइनस कर दो। आप देख सकते हो फॉर्मूला थोड़ा सा लेंथी है, लेकिन ध्यान से देखो फॉर्मूला बड़ा इजी है, ठीक है। एक्स वन ब्रैकेट में Y two minus Y three plus X two bracket में Y three minus Y one plus X three bracket में Y one minus Y two. तो चलो इसका एक क्वेश्चन कर लेते हैं। अब नीचे मैंने एक सॉरी एक लाइन लिखी है, अगर आपका आंसर जीरो आता है एरिया का, कभी एरिया जीरो हो सकता है? नहीं हो सकता। जब भी आपका एरिया का आंसर जीरो आएगा तो आपने लिख देना है these three points are collinear. Collinear मतलब ये स्ट्रेट लाइन है, ये इकट्ठे चलती जा रही है, ठीक है, एक ये इकट्ठी लाइन है। अब आगे हम बात करते हैं फाइंड द एरिया. क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वाला मैं करूंगा, इजी वाला आपके लिए होमवर्क है एंड में। तो आप देख सकते हो find the area of quadrilateral. उन्होंने बोला एरिया निकालो किसका, क्वाड्रिलेटरल का। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, चार साइडेड फिगर। चार साइडेड फिगर के चार हमें कोऑर्डिनेट्स दे दिए हैं। मैंने इधर डायग्राम बना दी, आप देख सकते हो।
चारों को नाम दे दिए हैं। अब आप देख सकते हो इसको मैंने दो ट्रायंगल में डिवाइड किया। पहला ट्रायंगल ये है, दूसरा ट्रायंगल ये है। अब हमने निकालना है इस पूरे का एरिया। हम क्या करेंगे, पहले निकालेंगे एरिया वन, मतलब ए बी सी का एरिया, इतने का एरिया बस। उसके बाद निकालेंगे इसका एरिया और फिर दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को प्लस कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। इतना तो आप जानते ही हो, इतना तो बेसिक सभी का क्लियर होता है। तो आप देख सकते हो मैंने इधर पहले ए बी सी का फ-, आ, निकाला है, ठीक है। एक्स वन हमने लिया है इधर माइनस फोर, एक्स टू हमने लिया है माइनस थ्री, एक्स थ्री हमने क्या लिया है थ्री। फिर आपने इधर फॉर्मूले में पुट कर दिया है वाई टू में से Y three minus, Y three में से वाई वन माइनस और वाई वन में से वाई टू माइनस, तो आपका आंसर आता है ट्वेंटी वन बाई टू। उसके बाद हमने निकाला ए सी डी का, ए सी डी का भी सेम हमने निकाला, थर्टी फाइव बाई टू आंसर आ गया। इन दोनों को हमने जब प्लस किया तो आपका आंसर आता है twenty eight. Twenty one by two plus thirty five by two, twenty one में थर्टी फाइव प्लस किए तो आपका बन जाता है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स को टू से डिवाइड किया, ट्वेंटी एट इज योर आंसर। तो इतना सही था आंसर। आगे आपके लिए होमवर्क है जिससे आपका कॉन्फिडेंस राइज होगा जब आप उसे सॉल्व करोगे खुद। ये तो मैंने खुद सॉल्व कर दिया, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वाला खुद ले आया हूँ। बाकी आप ये फॉर्मूला नोट डाउन कर लो, इसका जस्ट स्क्रीनशॉट ले लो, आप फिर ट्राई करना, आराम से बैठ के ट्राई करना, ज़्यादा जल्दी नहीं करना कि कुछ गलत हो जाए, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं अपने अगले टॉपिक की, जो इतना मेन टॉपिक नहीं है, इसके क्वेश्चन वैसे आते तो नहीं है, फिर भी अब आप सभी की मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आपको सब कुछ प्रोवाइड किया जाए, सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए। तो क्या है इसमें, फाइंड द एंगल। अब हमने क्या करना है, एंगल फॉर्मूला, एंगल फॉर्मूला। तो मैं ये भी सजेशन दूंगा, सभी स्टूडेंट्स एक जैसे नहीं होते, जिन्हें तो ये फॉर्मूला समझ आएगा तो वेल एंड गुड, लेकिन जिन्हें नहीं समझ आएगा तो मैं उन्हें कहूँगा आप ये स्किप कर सकते हो, एक थोड़ा सा रिस्क ले भी सकते हो अगर आप कुछ, अ, करना चाहते हो, क्योंकि स्मार्ट वर्क के साथ आपने काम करना है, आपको पता है, ठीक है। थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हो, लेकिन फिर भी मैं समझा देता हूँ, ईजी है, इतना मुश्किल भी नहीं है। तो आप इधर देख सकते हो आपने एंगल कैसे निकालना है। एंगल आपने निकालना है कुछ इस तरह। टैन थीटा का फॉर्मूला है एम वन में से एम टू माइनस करो और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, वन में एम वन और एम टू को मल्टीप्लाई करो।
अब बात बनती है m1 क्या है और m2 क्या है। M1 का मतलब है स्लोप वन, m2 का मतलब है स्लोप टू। ये आपकी आ गई लाइन, ये आपका बन गया एंगल। हमने बताना है इसके बीच में क्या एंगल बन रहा है। अब आपको बड़ी बार दिया होगा इसमें इक्वेशन बना के दी होगी। हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आपको उधर से ज्यादा क्लियर अप होगा। ये आपको क्वेश्चन दिया है फाइंड द एक्यूट एंगल, आपने एक्यूट एंगल निकालना है। Seven x minus four y का zero, three x minus eleven y plus five is equal to zero. अब बात आती है एम वन कैसे निकालना है। स्लोप वन, स्लोप वन आपने निकालना है coefficient of x. Coefficient of x क्या होता है, जो उसके साथ नंबर है, इसमें x के साथ क्या है seven, upon coefficient of y, y का कॉफिशिएंट क्या है फोर। एम टू क्या आएगा, coefficient of x three, coefficient of y eleven. तो एम वन आपका आ गया seven by four, M two आपका आ गया थ्री बाई इलेवन। अब हम इसे क्या करेंगे, फॉर्मूला में पुट कर देंगे। आपको अभी मैंने पीछे एक फॉर्मूला बताया, क्या था formula, M two minus M one और one plus M one into M two. तो seven by four minus three by eleven हमने किया, तो हम इधर करते हैं seven by four minus three by eleven. आपने जब सॉल्व किया तो इसका डिनोमिनेटर बनता है फोर्टी फोर, तो सेवन इंटू फोर आपका हो जाता है ट्वेंटी एट, और eleven into four forty four और three into four twelve, twenty eight, sorry seven into eleven करेंगे, सॉरी क्योंकि हमने इसे, तो सेवन इंटू इलेवन हो जाएगा seventy seven minus three into four twelve, seventy seven में से ट्वेल्व माइनस किए, सेवेंटी सेवन में से ट्वेल्व माइनस किए तो आपका आंसर आता है sixty five by forty four. और इसका आंसर क्या आता है, ठीक है, ये चीज याद रखना, sixty five by forty four है। डिनोमिनेटर का आंसर आता है one plus seven into three twenty one upon forty four, तो ये भी फोर्टी फोर हो जाएगा। फोर्टी फोर में ट्वेंटी वन प्लस किए तो आपका बन जाता है सिक्सटी फाइव। तो आप इधर देख सकते हो sixty five by forty four मैंने ये वाला उतारा है। अब ये भी sixty five by forty four बन गया है, ये डिवाइड हो रहा है, उधर के रेसिप्रोकल हो जाएगा into forty four by sixty five, तो सिक्सटी फाइव और सिक्सटी फाइव कट गया, फोर्टी फोर और फोर्टी फोर कट गया, आंसर आपका आ गया वन। आंसर आपका क्या आ गया वन। अब मैं बता दूं, हमने टेंथ क्लास में किया था ट्रिग्नोमेट्री, इसमें बस आपको टैन की वैल्यू पता होना चाहिए, तो मैं आपको टैन की वैल्यू बता देता हूं। टैन की वैल्यू होती है जीरो डिग्री पे जीरो, थर्टी डिग्री पे one by under root three, six forty five degree पे वन, सिक्सटी डिग्री पे अंडर रूट थ्री और नाइन्टी डिग्री पे नॉट डिफाइन. हमने ये टेंथ में किया था। जिन्हें तो ये टेबल बनाना आता है तो वेल एंड गुड, जिन्हें नहीं आता तो मैं यही कहूँगा आपने बस टेन की पता होनी चाहिए, तो ये थोड़ा सा क्रैम कर ले, थोड़ा सा रट्टा मार लें, क्योंकि पांच ही डायमेंशन है। तो आप इधर देख सकते हो आपका आंसर क्या आया है, वन। तो वन डिग्री किसके बराबर है, 45 degree. So tan theta is equal to 45 degree is your answer. ठीक है, इनसे अलग अगर कोई आंसर आता है आपने उधर से उसका ऊपर नीचे वाला कोई आंसर ले लेना है। ठीक है, जैसे वन और अंडर रूट थ्री के बीच में कोई आंसर आता है तो आपका वो आंसर आ जाएगा 45 और 60 के बीच में, और वन अपॉन अंडर रूट थ्री और वन के बीच में कोई आंसर आता है तो वो आपका थर्टी और फोर्टी फाइव डिग्री के बीच में जो भी ऑप्शन होगा वो आपने चूज कर लेना है। ठीक है, तो आज का हमारा इतना ही सही लेक्चर था। आप अब देख सकते हो, ये आपके लिए थोड़ा सा होमवर्क लेके आया हूँ। area of triangle निकालना है, X one, X two, X three दिया है, Y one, Y two, Y three भी दे दिया है। दो पार्ट हैं, दोनों के आंसर निकाल दो, बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, कोई मुश्किल नहीं है। तो आज का हमारा इतना सही लेक्चर था। अब हमारी जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी वो छोटी सी एक वीडियो होगी जो प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन होंगे और वो मैक्सिमम क्वेश्चन डिस्टेंस फार्मूला या सेक्शनल फार्मूला से ही आए हैं, मैं बता दूं, तो उन पे ज़्यादा फोकस करें इसलिए टॉपिक के लिए। ठीक है, वैसे भी इसके मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं कह सकता हूँ टू या थ्री MCQ, तीन भी नहीं दो MCQ ही आ सकते हैं, ज़्यादा नहीं आ सकते। तो यही कहूँगा इसके आप डिस्टेंस फार्मूला पे थोड़ा होल्ड पा लें। और बड़ी ही जल्द हम फोर्थ क्लास की क्लासें भी स्टार्ट करने वाले हैं, जो आपकी फोर्थ क्ला, क्लास की JKSSB की जॉब निकली है, तो हमें सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया। उसका सबसे पहले हम mathematics टॉपिक पकड़ेंगे, क्योंकि बड़े से स्टूडेंट्स को उसी में डाउट आता है सबसे पहले, तो हम वो सारे डाउट्स आपके क्लियर अप करेंगे। तो thank you, have a good day, enjoy the day.